हेलो स्टूडेंट्स, आज जो रचना हम आपके लिए लेकर आए हैं इसका टाइटल है the Kitemaker, पतंग बनाने वाला। रस्किन बॉन्ड की लिखी हुई ये रचना है और रस्किन बॉन्ड एक ब्रिटिश मूल के भारतीय लेखक हैं। 1934 में भारत में इनका जन्म हुआ था और साहित्य के प्रति इनके योगदान को देखते हुए इन्हें साहित्य अकादमी, पद्म भूषण और पद्मश्री से नवाजा जा चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस कहानी का हिंदी रूपांतर इस वीडियो में मौजूद है। मैंने इस रूपांतर को जितना नज़दीक हो सके इंग्लिश के वर्जन के करीब रखने की कोशिश की है और इस वीडियो में हम कंसंट्रेशन करेंगे कि इस कहानी का भाव क्या है, इस कहानी की बैकग्राउंड क्या है। कहानी में मुख्य दो पात्र हैं, एक अली है जो पोता है और एक महमूद है जो दादा है और जो कि किसी ज़माने में बहुत अच्छी पतंग बनाया करता था और ये उसकी उस उसकी बीती जो लाइफ है और जो वो सोच रहा है, उसके दिमाग में क्या-क्या ख्याल आते हैं, इस मुद्दे पे ये कहानी केंद्रित है। तो कहानी की शुरुआत में लेखक कहते हैं कि गली रामनाथन में एक पुरानी मस्जिद जो मतलब अब, अब कोई नहीं जाता वहाँ पे, वहाँ उसकी दरारों से एक बरगद का पेड़ निकल आया था और उस पेड़ पे अली जो होता है, उसकी जो पोता होता है, उसकी पतंग अटक जाती है। तो वो नंगे पैर, उसके शरीर पे एक सिर्फ पुरानी शर्ट होती है, क्लैड, मतलब वही पहनी होती है उसने, और वो कॉबल्ड स्टोन्स जो मतलब पत्थर वाली जो गली होती है उससे दौड़ता हुआ वो अपने दादा के पास, जो महमूद है दादा, उसके पास जाता है, जो कि धूप में बैठ के मतलब कुछ सोचते हुए सर हिलाते हुए बैठा होता है वहाँ पे। दादा मेरी पतंग चली गई। तो जो दादा होता है वो कहता है क्या जो उसका माजा था, ये जो सद्दी थी, क्या वो टूट गई थी? उसे उसे लगता है कि जो पहले सद्दी जो होती थी, जो क्वालिटी जो सद्दी की हुआ करती थी, अब शायद नहीं होती और इसीलिए शायद उसकी पतंग टूट के खो गई है। तो पोता कहता है नहीं दादा, वो ना बरगद के पेड़ पे अटक गई है। तो the man चकल, मतलब वो हंसता है, फिर वो कहता है तुम्हें अभी भी नहीं पता कि पतंग कैसे उड़ानी है और मैं इतना बूढ़ा हो चुका हूं कि मैं तुम्हें सिखा भी नहीं सकता, लेकिन मेरे पास तुम्हारे लिए एक दूसरी पतंग है। तो उसने एक दूसरी पतंग जो फीके गुलाबी रंग की होती है वो बनाई हुई होती है, तो वो अपने पोते को दे देता है। और पोता जो है होलोड आउट चीक, जो मतलब वो पिचके हुए गाल होते हैं दादा के, उस पे वो एक पप्पी दे देता है।
तो अली कहता है ये पतंग तो मैं चिड़िए की तरह जब मतलब जैसे चिड़िया उड़ती है ऐसे उड़ाऊँगा और वो स्किप्ट आउट हो जाता है मतलब वहाँ से कूद जाता है, चला जाता है। और उसके बाद जो है, जो बूढ़ा होता है वो फिर अपने ख्याली दुनिया में खो जाता है। तो उसकी किसी ज़माने में पतंग की दुकान हुआ करती थी, वो पतंग की दुकान भी अब नहीं है, प्रेमिसेस जो होती है वो चली गई है और उसे जंक डीलर एक कबाड़ी को बेचा जा चुका है बहुत पहले ही। और अब लोग ज़्यादा पतंगे भी नहीं खरीदते तो इसीलिए उसका जो कारोबार है वो अब ठप हो चुका है, बंद हो चुका है, क्योंकि एक तो बूढ़ा हो गया, दूसरी बात अब पहले जैसे लोग पतंगे भी नहीं खरीदते। अब जो बड़े हैं, जो एडल्ट्स हैं, वो डिसडेन देम मतलब वो उनको पसंद नहीं आता ये पतंगे वतंगे उड़ाने का जो खेल है वो उन्हें पसंद नहीं आता। और जो बच्चे भी हैं वो सिनेमा जाना ज़्यादा पसंद करते हैं पतंग उड़ाने से। और जो खाली जगह भी जब कभी हुआ करती थी जहाँ लोग जाके पतंगे वगैरह उड़ाते थे, वो भी स्वॉलोड अप, जो जैसे जैसे शहर बढ़े, गांव बढ़े, नगर बढ़े और नई नई चीज़ें आई, नई नई बिल्डिंगें बनी, तो जो खाली जगह थी वो पहले जैसी खाली जगह भी रही नहीं। पहले किले की दीवार से लेके नदी के बैंक तक, नदी के किनारे तक जो खाली जगह हुआ करती थी वो अब नहीं रही। लेकिन वो दादा सोचता है कि एक ज़माना था जब कितनी पतंगें उड़ा करती थीं, पतंगें एक छोर से दूसरी छोर स्वेरिंग मतलब वो लहराती थी एक छोर से दूसरे छोर तक, स्वीपिंग वो ऐसे झपट्टा मारती थी दूसरी पतंगों पे, टैंगलिंग एक दूसरे से उलझ जाती थी वो। और उसके बाद जो हारी हुई पतंग होती थी वो कट के नीले आसमान में खो जाया करती थी और लोग इन पे दाव लगाते थे, अच्छा ये वाली कटेगी या वो वाली कटेगी, और दाव में कोई जीतता था कोई हारता था। यहाँ तक कि राजा महाराजा भी इस खेल को पसंद करते थे। जो नवाब थे वो अपने रेटिन्यू, जो उनके दरबारी होते थे, सलाहकार होते थे, उनके साथ आके इस नोबल पास टाइम, जो ये इतना अच्छा मनोरंजन का जो साधन था, इसमें भाग लेते थे। और जो घंटा जो है आ, समय का, वो with a gay dancing strip of paper, वो एक खुश पेपर के साथ, मतलब का पतंग तो पेपर की बनी होती है, तो उस खुश पेपर की पतंग के साथ वो बिताया करते थे। तो गे का जो रेफरेंस है यहाँ पे, ये गे जो शब्द है ये आजकल होमोसेक्सुअल के लिए ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन इस पहले किसी ज़माने में, आज से काफ़ी सालों पहले, गे का मतलब होता था खुश। लेकिन आजकल के संदर्भ में अगर कहा जाए you are gay person, कि तुम एक खुश व्यक्ति हो, तो शायद वो आदमी बहुत बुरा मान जाए।
तो दादा आगे सोचता है कि आजकल जो भागती हुई ज़िंदगी है, जो लोग भाग रहे हैं, हर कोई किसी को मतलब आगे निकलने की जो चिंता है, उसके आगे पतंगों की तरह जो सपने हैं वो भी ट्रैम्पल्ड, उनके ऊपर पैर रख दिया गया, उन्हें कुचल दिया गया है। वो जो दादा महमूद था, इन हिज प्राइम टाइम, मतलब जो वो अपनी बुलंदी पे था जिस समय, जिस समय उसकी पतंगें बहुत मशहूर थीं, उसको सारे शहर में जाना जाता था। और some of his more elaborate, जो उसकी काफ़ी विस्तार से ध्यान दे की अच्छी वाली जो पतंगें थीं, वो तीन से चार रुपये तक की एक बिकती थी। तो ऐसी एक वाक्य इसमें दिखाने की कोशिश की गई है कि एक बार उसने नवाब की रिक्वेस्ट पे महमूद ने एक ऐसी पतंग बनाई जिसमें छोटे-छोटे कागज़ की आकृतियाँ लगी हुई थी, कंसिस्टेड मतलब एक साथ थी, पेपर डिस्क ट्रेलिंग मतलब एक दूसरे के साथ वो ऐसे ऊपर से नीचे तक आ रही थी। और उन दोनों उस डिस्क की जो कागज़ की जो डिस्क थी उसके दोनों तरफ उसने घास की, घास को ऐसे मिला के उसकी टहनियाँ जैसे बना के उसके दोनों छोर पे लगा दिया था। तो हर डिस्क के दोनों छोर पे घास की टहनियाँ सी लगी हुई थी। और उसके बाद उसने क्या किया कि जो फोरमोस्ट, जो सबसे पहला वाला जो डिस्क था कागज़ का, वो थोड़ा उठा हुआ था, कॉन्वेक्स था, उभरा हुआ था, तो उसमें उसने एक फेस बना दिया और वहाँ पे शीशे के की दो आंखें भी लगा दी। उसके बाद क्योंकि वो एक दूसरे से कम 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 होती हुई आ रही थी वो जो डिस्कें थी, तो एक लहराती हुई जैसी छवि बन गई थी और ऐसा लगता था कि जैसे वो पतंग ना होके एक रेंगता हुआ, मतलब क्रोलिंग सरपेंट, सांप हो। और इसे उड़ाना भी आसान नहीं था क्योंकि ये काफ़ी बोझिल, मतलब होता है ना कई चीज़ें जो मतलब कंट्रोल करने में, जिसे आपको उड़ाने में या यूज़ करने में प्रॉब्लम आती हो, तो ये इसी तरह की एक चीज़ थी कम्बरसम, जिसे उड़ाया नहीं जा सकता था और सिर्फ महमूद ही इसे कर सकता था। और इसे ड्रैगन पतंग के बारे में जानते थे लोग इसके बारे में, और उन्हें ऐसी अफवाह भी थी कि जो ड्रैगन पतंग थी इसमें कोई जादुई ताकत थी। और जब पहली बार इसे नवाब की उपस्थिति में उड़ाने की कोशिश की गई तो बहुत सारे लोग आए इसे देखने के लिए। असेंबल्ड और प्रेजेंस ऑफ द नवाब, मतलब नवाब के रहते हुए जब लोग वहाँ पे आए, और पजेस्ड सुपरनेचुरल पावर्स का मतलब हो गया कि इसमें अलौकिक शक्तियाँ थीं।
तो जब पहली बार इसे उड़ाने की कोशिश की गई इस ड्रैगन काइट को तो इसने प्लेन प्लेनटिव मतलब इसने ऐसे बहुत ही निराशाजनक रूप से जो होता है ये मानी नहीं मतलब मान नहीं रही थी उड़ने के लिए। और उसके बाद ऐसा लग रहा था कि जैसे ये पतंग ज़िंदा है, क्योंकि उसकी जो आँखें थीं, उसमें सूर्य की किरणें झलकती थी तो ऐसा लगता था कि उसकी आँखें सजीव हैं। पर फिर क्या होता है कि किसी कोने से हवा का एक सही झोंका आता है, सही झोंका मतलब जो पतंग को उड़ाने के लिए ठीक हो, और उसके बाद ये जो ड्रैगन पतंग होती है सोर्ड इनटू the sky मतलब वो आकाश में ऊपर उड़ जाती है रिगलिंग इट्स वे हायर और अपनी आ, मतलब लहराती हुई ऊँची ऊँची और ऊँची चली जाती है। और जब ये ऊपर जाती है तो उसके बाद क्या कहते हैं इट पुल्ड फियर्सली मतलब ये जो मांझा होता है सद्दी थी इस पे इसने और भी ज़ोर देने की कोशिश की मतलब जैसे जैसे पतंग ऊपर होती गई ये भारी होती गई भारी होने के साथ ही इसे और सद्दी चाहिए होती है और मांझा चाहिए होता है। और महमूद अपने खुद ही इसे कंट्रोल करने में काबिल नहीं था मतलब वो नहीं कर सका क्योंकि ये इतनी भारी हो गई थी कि महमूद के जो बेटा है उसको भी आना पड़ा, वो जो चरखी होती है उसे संभालने के लिए। लेकिन ऐसा लगता था कि पतंग ने सोच लिया था डिटरमिन्ड कि ये आज़ाद होना चाहती है, ये टूट जाना चाहती है और अपनी ज़िंदगी जीना चाहती है। और इसने ऐसा ही किया, ये टूटी और मतलब आज़ाद हो गई और सूर्य की तरफ़ चली गई और उसके बाद ये दिखाई नहीं दी। तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि वो जब पतंगे बनाता था उसमें ऐसी कलाकारी थी कि लगता था कि पतंग जो है लाइवली है, पतंग में जान है, पतंग एक मनुष्य की तरह है या एक जीव की तरह है जो अपना निर्णय ले सकती है। तो उसके बाद ये पतंग फिर कभी मिली भी नहीं और महमूद ने फिर ऐसी पतंग कभी फिर बनाई भी नहीं। और कभी कभी महमूद को लगता था कि ऐसा तो नहीं कि उसने बहुत ही एक शौक, एक बहुत ही जीवन से भरी हुई विविड उसने कोई चीज़ बना बना दी हो। तो उसको फिर क्या किया उसने कि ऐसी फिर बनाने की ज़रूरत नहीं की कभी भी, लेकिन उसने नवाब के लिए फिर एक दूसरी पतंग बनाई थी। जब वो उड़ती थी तो उससे ऐसा लगता था वायलिन का संगीत आ रहा हो। तो महमूद इतना जानकार था पतंग का कि वो संगीत देने वाली, वो एक सजीव जीव की तरह बिहेव करने वाली पतंगे बना सकता था। और महमूद को लगता है कि वो भी क्या दिन थे लेजरली, जब मतलब लोगों के पास समय था, मोर स्पेशियस डेज, जहाँ जब वक्त था, समय था। लेकिन नवाब की मृत्यु हुई, उसके बाद his descendants, उसकी उसकी जो पीढ़ियाँ थीं वो भी महमूद की तरह ही गरीब थीं। और किसी ज़माने में जो पतंगबाजी हुआ करती थी तो इसको राजा महाराजा पसंद करते थे, वो उसके पैटर्न्स होते पैटर्न्स होते थे, मतलब उसके संरक्षक होते थे। आजकल इन चीज़ों को कौन पूछता है? गली में भी इतने लोग हैं कि एक दूसरे को पता नहीं होता कि कौन कौन है।
जब महमूद जवान था और जब वो बीमार हुआ तो बहुत सारे लोग उसके नेबरहुड से, उसके पड़ोस से उसे देखने आए। लेकिन अब जब वो ड्राइंग टू ए क्लोज जो उसकी लाइफ है, वो ख़त्म होने की कगार पे पहुँच रही है तो कोई भी उसे मिलने नहीं आता। उसके जो पुराने दोस्त हैं वो भी गुजर चुके हैं और जो उसके बेटे हैं वो बड़े हो चुके हैं। एक जो है गराज में काम करता है और जो दूसरा था जब वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जब पार्टीशन हुआ था तो वो पाकिस्तान ही रह गया, वो इधर नहीं आ पाया। और जो बच्चे थे जो दस साल पहले जो छोटे थे उससे पतंगे वगैरह खरीदते थे, वो भी अब बड़े आदमी बन गए हैं। मतलब वो अपनी अपनी उनको भी रोजी रोटी की चिंता है तो हर कोई मतलब भाग रहा है। किसी के पास इस बूढ़े आदमी के लिए और इसकी यादों के लिए वक्त नहीं है। और वो ऐसे समाज में बड़े हुए हैं जो बहुत स्विफ्ट है बहुत ही तेज़ी से चेंज हो रहा है, बहुत ही वहाँ पे कंपटीशन भी बहुत है। और Kitemaker जो मतलब वो महमूद है और जो बरगद का पेड़ है, वो दोनों को उसी तरह से देखते हैं। मतलब ये दोनों बूढ़े हो गए हैं इनडिफरेंस के साथ। मतलब उन्हें उससे ना तो वो उसे हेट करते हैं, ना उससे वो लव करते हैं। मतलब एक अजनबी की तरह उससे, उसे वो देखते हैं। अब ये जो दोनों बरगद के पेड़ जो दादा हैं, ये टेकन फॉर ग्रांटेड मतलब इन्हें कोई सम्मान नहीं दिया जाता, ये है तो है। मतलब जैसे कोई पुरानी चीज़, कोई फिक्सचर जो होती है, जो सामान होता है, वो पड़ा होता है, कोई उसे ना तो हटाता है, ना उसको कोई साफ करता है, मतलब वो जैसा है उसे वैसे ही रहने दिया जाता है। अच्छा सामान है वहीं रहने दे। इस तरह का जो एटीट्यूड है वो महमूद को लगता है कि बरगद का पेड़ जो है और वो जो है उसे लोग उसी नज़र से देखते हैं, मतलब कोई वैल्यू नहीं है। अब इस कूदती फांदती दुनिया में जो जो हमारा समाज है वो ऐसा हो गया है और किसी को किसी की परवाह नहीं है। No longer did people gather under the banyan tree. अब पहले वाली बात नहीं है कि लोग उस बरगद के नीचे बैठते थे और सलाह मशवरा करते थे, अपनी योजनाओं पे की बातें करते थे। आजकल वो सब चीज़ें चली गई हैं। अब उस बरगद के पेड़ के नीचे कभी कभार ही वो लोग मिलते हैं जो धूप से बचने के लिए उसके नीचे आके खड़े होते हैं, फ्रॉम the fierce सन, जो तपा हुआ जो सूर्य होता है। लेकिन महमूद को एक खुशी ये होती है कि कम से कम उसका जो पोता होता है वो उसके सामने बड़ा हो रहा होता है, ग्लैडेंड, मतलब उसको खुश करता है बूढ़े आदमी के दिल को कि कम से कम उसका जो पोता अली वो सूर्य की गर्मी, मतलब जो विंटर सनशाइन होती है, जो सर्दी की धूप होती है, उसमें एक नन्हा पौधा होता है वो, लेकिन वो तेज़ी से बढ़ रहा होता है।
नरिश्ड सैपलिंग मतलब एक अच्छी तरह से जिसे जल वगैरह, खाना वगैरह दिया होता है, पौधा जो होता है सैपलिंग, वो उस तरह से बड़ा होता है और हर दिन उसके नए पत्ते निकल रहे होते हैं। There is a great affinity between trees and man. जो लोग हैं और जो पेड़ हैं, उन दोनों में बहुत बड़ी आत्मीयता या समीपता देखी जा सकती है। पेड़ों की तरह हम लोग भी वैसे ही बढ़ते हैं, उसी हिसाब से बढ़ते हैं और अगर हमें भूखा ना रखा जाए, स्टार्व्ड, या हमें काट ना दिया जाए, तो हम दोनों मतलब पेड़ और जो मनुष्य है, ये बहुत शानदार जीव होते हैं। और जब हमारे आखिरी पल आते हैं या आखिरी जीवन के आखिरी क्षण आते हैं तो हम थोड़ा सा झुक जाते हैं, हमें याद रहता है। और उसके बाद हम अपने जो भुरभुरे जो अंग होते हैं उसे हम अपने सूर्य में फैलाते हैं। उसके बाद एक हम गहरी सांस लेते हैं, उसके बाद हम अपने सारे पत्ते झाड़ देते हैं, मतलब जीवन का अंत हो जाता है। महमूद भी एक पुराने बरगद के पेड़ की तरह था। उसके जो हाथ थे वो ऐंठ गए थे, नार्ल्ड एंड ट्विस्टेड। जो पुराना पेड़ होता है बरगद का, उसी तरह उसके अंग भी वैसे ही हो गए थे। वो अली जो था पोता, वो मिमोसा जो छुई-मुई का जो पेड़ होता है, जो पौधा होता है, वो उसकी तरह था। और दो तीन साल में क्या होगा, जैसे जैसे अली बड़ा होगा, जवानी की तरफ जाएगा, वैसे ही मिमोसा जो ट्री होगा वो भी उसी हिसाब से बढ़ते हुए और बलवान हो जाएगा। और धीरे धीरे क्या होता है कि जो गली की आवाज़ होती है वो महमूद के कानों में धीमी सुनाने सुन सुनाई में आती है, मतलब फेंटर हो जाती है वो। और उसे लगता है कि शायद उसे नींद आने वाली है, ऐसा इसलिए इसलिए उसे जो आवाज़ें हैं वो कम सुनाई दे रही हैं और शायद वो फिर वो सपने में खो जाए। वो कल्पना करता है कि शायद काश वो एक ऐसी पतंग बनाए जो बहुत ही सुंदर हो, बहुत ही पावरफुल हो, जैसे कि विष्णु का जो वाहन है गरुड़, उसकी तरह। स्टीड को कहते हैं वाहन। और वो अपने पोते के लिए भी एक बहुत ही शानदार पतंग बनाना चाहेगा, क्योंकि उसके पास अपने पोते के लिए छोड़ के जाने के लिए कुछ भी नहीं है। फिर बूढ़े को लगता है कि कोई दूर से अली की आवाज़ उसके कानों में आ रही है और अली जो होता है वो बरामदे में आके खड़ा होता है, वो पूछ रहा होता है कि उसकी माँ बाजार से आ गई, लेकिन महमूद जो दादा होता है वो उसका उत्तर नहीं देता। तो जब उत्तर नहीं देता तो वो जो पोता होता है वो और पास आ जाता है उसके।
और फिर से वही सवाल पूछता है। और जो सूर्य की रोशनी होती है, वो तिरछी तरह से जो दादा होता है, उसके चेहरे पे पड़ रही होती है। और फिर क्या होता है कि एक छोटी सी सफ़ेद तितली जो होती है, उसकी दाढ़ी पे आके बैठ जाती है दादा की। तो फिर महमूद क्या कहता है, कुछ बोल नहीं रहा होता है तो जो पोता होता है उसको बुलाने की कोशिश करता है, उसे हिला डुला के देखने की कोशिश करता है, लेकिन उसको कोई जवाब नहीं मिलता। तो उसके बाद उसे दादा की एक बहुत ही मतलब स्लो आवाज़ आती है, फेंट साउंड आता है। ऐसा लगता है कि जैसे जो कंचे होते हैं जेबों में पड़े हुए, वो जब एक दूसरे से ऐसे टकराते हैं, घिसते हैं एक दूसरे से, तो जैसी आवाज़ आती है वो वैसी आवाज़ उसको सुनाई देती है अली को, क्योंकि दादा का जो रेस्पॉन्स होता है वो ऐसी आवाज़ में बदल चुका होता है। दादा से जब अली को कोई रेस्पॉन्स नहीं मिलता तो उसे डर लगता है, वो दौड़ के जाता है गली में, फिर वो अपनी माँ के लिए आवाज़ देता है। और इस बीच में जो तितली बैठी हुई होती है दादा की दाढ़ी पे, वो उड़ती है और फिर मिमोसा का जो जो ट्री होता है छुईमी का, उस पर जाके बैठ जाती है। फिर अचानक एक झोंका आता है हवा का, जो गस्ट ऑफ विंड, हवा का एक झोंका आता है और वो फटी हुई पतंग को अपने साथ लेता है, उसको ऊपर उठाता है हवा में। और जो ये शोर शराबे वाला जो शहर होता है, जो ये कंपटीशन वाला शहर होता है, जो भागती दौड़ती दुनिया का जो शहर होता है, इसे बहुत ऊपर ले जाते हुए इसे नीले अंधे आसमान में ओझल कर देता है। तो दोस्तों, कहानी के अंत में जो बटरफ्लाई है, ये शायद लाइफ को इंडिकेट करती है कि कैसे लाइफ एक वृद्ध के शरीर से निकल के मिमोसा का जो ट्री होता है, जो बड़ा हो रहा है, उसमें जाके ट्रांसफ़र हो जाती है। और उसी तरह एक फटी हुई पतंग, एक जर्जर पतंग जो अब मतलब उसका जो शरीर है वो बेकार हो चुका है, वो कैसे वो स्पिरिट का रूप लेके हवा के साथ।